The internet is full of bro science, fake knowledge, half information or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
Corona virus एक वर्ल्ड वाइड फैला हुआ वायरस है, बिल्कुल है, जिससे कई लोगों की जानें गई है, बिल्कुल है। लेकिन क्या किसी एक भी doctor ने पूरी दुनिया के किसी एक भी डब्ल्यू एच ओ का कोई doctor या कोई और doctor आपको ऐसा बोला है आपको कोरोना वायरस हो भी गया तो आप मर जाओगे? कोई भी doctor आपको ऐसा नहीं बोलेगा, because ये सच नहीं है। कोरोना वायरस एक नया वायरस है, जानलेवा वायरस नहीं है, ये नया वायरस है। कोई भी वायरस कोई भी वायरस जान ले सकता है, हर एक की अपनी डेथ रेट होती है। और कोरोना से भी ज्यादा डेंजरस वायरसेस हैं, ऐसे वायरस जो आपको हो जाए तो साठ प्रतिशत सिक्सटी परसेंट तक आपकी मौत हो जाएगी, जहां पे कोरोना वायरस की सिर्फ एक या दो परसेंट डेथ रेट है, वो भी उनमें जो पहले से ही काफी बीमार हो, जैसे कि ऐसे पेशेंट जिन जो ऑलरेडी हार्ट के मरीज हैं, ऑलरेडी अस्थमा से हार्ट लंग्स पूरे खराब हो चुके हैं, ऑलरेडी डॉक्टरों ने उनको बचा बचा के जीवित रखा हुआ है, उनको जब ऐसा कोई नया वायरस हो जाता है जो उनकी बॉडी भी नहीं पहचानती, तो वो फिर सीरियस हो जाते हैं। जो वो तो भैया एक सिंपल स्वाइन फ्लू, एक सर्दी सिंपल फ्लू से भी वो सीरियस हो सकते थे। सो, इसीलिए बात समझाना वाली बात क्या है कि जी हां, दुनिया भर में क्वारंटाइन और दुनिया भर में टेस्ट हो रहे हैं, प्रिवेंशन के लिए बोला जा रहा है, इसलिए नहीं कि इसका कोई इलाज नहीं है, इसलिए नहीं कि इससे किसी को इलाज करने की या इलाज ढूंढने की आवश्यकता है। हर जगह ये हमने इलाज निकाला, हमारे पास ये इलाज है, इलाज की जरूरत नहीं है, कोरोना अपने आप ठीक हो जाएगा। जिसको कोरोना होगा वो अपने आप ठीक हो जाएगा। वायरल इलनेसेस को सिर्फ जनरल Healthcare की जरूरत होती है, सिम्टोमेटिक मैनेजमेंट की जरूरत होती है, वो आज नहीं कल नहीं सालों से है। हर वायरस के लिए, स्वाइन फ्लू हो, नॉर्मल फ्लू हो, वायरल निमोनिया हो, कुछ भी हो, जनरल मैनेजमेंट होती है, ये सिम्टोमेटिक मैनेजमेंट।
कुछ पेशेंट जो ऑलरेडी सीरियस होते हैं, जिनको ऑलरेडी कोई दूसरी बीमारी होने का रिस्क होता है, वो ज्यादा सीरियस हो जाते हैं। वो स्वाइन फ्लू से भी रिस्क हो जाता है, स्वाइन फ्लू से भी लोगों की जान जाती है, आज भी जाती है, कई पेशेंट एडमिट हो जाते हैं। आज दुनिया में एक डर का माहौल बनाया गया है, लेकिन ये डॉक्टरों ने नहीं बनाया। डॉक्टर अपना काम कर रहे हैं, करना चाहते हैं। डॉक्टर आपसे बात भी नहीं करते, डॉक्टर आपसे हॉस्पिटल में बात नहीं करते, बात छोड़ो कि बाहर आपको मीडिया के सामने क्या बात करेंगे। हॉस्पिटल में नहीं बात करते तो बाहर कैसे करेंगे। गवर्नमेंट हॉस्पिटलों में डॉक्टरों के ऊपर दस गुना ज्यादा लोड है, वो बात नहीं कर पाते। जनरल आदत हो जाती है फिर नहीं बात करने की, पेशेंटों से बात करने की आदत हो, नहीं बात करने की आदत हो जाती है कि लोड ही इतना दे रखा है कि भी बात करें तो क्या समझाए, समझाए तो सर फोड़े। हे भगवान, ये पेशेंट तो चुप ही नहीं होता है, तो सुनता ही नहीं, बात ही एक के बाद एक, एक के बाद एक सवाल, एक को समझा दिया, चार लोग और आ गए, अब इसको भी समझाओ उसको भी समझाओ, इलाज करेंगे समझाओ। दस में से नौ डॉक्टर बात ही नहीं करते, है ना। इंडिया का ये हाल है। Not because कि डॉक्टर करना नहीं जानते, करना नहीं चाहते। नंबर एक, डॉक्टर ही कम है। नंबर दो, सुनते ही नहीं है पेशेंट्स। बाहर निकल के वो वहां पे देखो, एक से बढ़कर एक नुस्खे दिए हुए हैं चैनलों पे, इधर उधर, यूट्यूब चैनल पे, टिकटॉक पे, उससे ठीक हो जाएगा, उससे। हार्ट अटैक आ रहा होता है पेशेंट को, दिल का दौरा, मतलब हमें पता है कि पेशेंट को कभी भी किसी भी वक्त हार्ट रुक सकता है, लेकिन रिलेटिव क्या सोचते हैं, पता नहीं डॉक्टर सच बोल रहे हैं कि नहीं है। हम कहते हैं दुनिया में किसी भी डॉक्टर को दिखा लो आप जाके, तो यहां पे जब बाहर निकलोगे लिख के जाओ कि हमारी जिम्मेदारी है कि पेशेंट को कुछ होगा तो इस डॉक्टर की गलती नहीं है, इसने हमें बता दिया कि क्या बीमारी है। कई डॉक्टर को नहीं समझ आता तो वो एक्स्ट्रा बता देते अपने आप को सेफ रखने के लिए, अरे उसने तो हमको डरा दिया तो डॉक्टर ही सारे खराब है। आपको अक्कल नहीं है क्या प्रैक्टिकल, कि न्यूज पे भरोसा करते हो बस, कि आपको टोने टोटके कोई नुस्खे चाहिए। कोरोना में भी ऐसा ही है। कोरोना वायरस एक नया वायरस है जो आया है और चला जाएगा, थोड़े दिन की बात है। ये कोरोना वायरस का म्यूटेटेड वर्जन अगले साल फिर आएगा, ऐसे ही कोई नया वायरस आएगा, आते रहेंगे और उनकी जान जाएगी जो अपना ख्याल नहीं रखते, जो हेल्दी नहीं है, जो ऑलरेडी किसी ना किसी बीमारी से अपने डॉक्टरों के हमेशा आते जाते रहते हैं, वो हो जाते हैं सीरियसली बीमार। हेल्दी लोग नहीं।
हेल्दी लोग नहीं। हेल्दी में से एक आधा जो बीमार होता है वो कुछ ना कुछ कर रहा है, या तो वो ड्रग्स ले रहा है, या तो स्टीरॉइड्स ले रहा है, या तो ऐसी कुछ कर रहा है जो आपको नहीं पता। लोग हमें बोलते हैं सर वो एथलीट है, वो बीच उसमें मर गया, कैसे मर गया, क्या हमें हो सकता है एंजाइटी, घबराहट। आपको क्या पता उसने क्या किया हो। हो सकता है उसको कंजेनाइटल बीमारी हो, बचपन से बीमारी हो, हो सकता है उसने कुछ उल्टा सीधा लिया हो। लोग आला फलाना धमकाना उनको अच्छा बुरा बोल देते हैं, लेकिन ये नहीं समझते कि एक्चुअली लॉजिक कहाँ है। अच्छे बुरे हर जगह लोग होते हैं, हर मर्ज के होते हैं, हर ओहदे में होते हैं, हर टाइप के दर्जे पे होते हैं। मगर आपको तो अपना दिमाग लगाना है कि कौन सी बात सुने, किसकी बात सुने। और सबसे पहले यह सोचना है कि अगर आप किसी चीज के बारे में जानकारी ले रहे हो तो कहां से ले रहे हो, किससे सुन रहे हो। जब से कोरोना आया है लिटरली भरा हुआ है इंटरनेट कोरोना कोरोना कोरोना। लोग अपने अपने दूसरे चैनल छोड़ के कोरोना पे कोरोना पे रोज के वीडियो डाल रहे हैं, न्यूज बना बना डाल रहे हैं, खुद से कुछ नहीं, कोई medical डिग्री नहीं, कुछ नहीं। किचन का चैनल न्यूज बना, मेरा दूसरा वाला चैनल छोड़ो न्यूज बना, मेरा जो क्या है ब्लॉग है छोड़ो कोरोना के बारे में बताएंगे लोगों को, हम भी बताएंगे लोगों को। और कौन है बिना किसी नॉलेज के, बिना किसी बैकग्राउंड के मैं health के वीडियो बनाता हूं, मैं भी कोरोना के बारे में बताऊं। मेरा टेक्निकल वीडियो है, टेक्निकल पर्सन हूं, कोरोना के बारे में बताऊंगा, येस बैंक के बारे में बताऊंगा, मैं इसके बारे में बताऊंगा, ट्रेंड है। ए भाई साहब लाखों मिलियन व्यूज देते हो आप उनको यार, कसम से हाथ जोड़े आपके पर। भैया ऐसा है, दिमाग लगाना शुरू करिए, वरना फिर आपका जो होना है वो भगवान के ऊपर है, क्योंकि आप अपने ऊपर और दूसरे आपका फायदा उठा रहे हैं, चाहे वो न्यूज़ चैनल हो, चाहे वो कोई ऐसा वीडियो बनाने वाला टिकटॉकर, यूट्यूबर या कोई भी जो आपको नुस्खे देता है। मुझे लोग कहते हैं कि सर इसका वो बता दो, इलाज बता दो, सर एक गोली, सर नुस्खा बताओ, देसी नुस्खा बताओ। मैं नहीं बताऊं, मेरे देसी नुस्खा बताओ, what nonsense. My channel is to educate you. मैं कारण बताऊंगा कि बीमारी हो रही क्यों हो रही, समझो, बीमारी होने मत दो, आगे बढ़ने मत दो, ऐसे क्यों हुई समझो। इलाज इलाज नहीं बताता मैं यहां पे, इलाज हॉस्पिटल में जाके doctor के पास जाके उनसे लो। इलाज चाहिए मेरे पास क्लिनिक में आओ। ये ये चैनल एजुकेशन है, treatment नहीं है। सो प्लीज कोरोना के बारे में जानकारी चाहिए तो doctor से सुनो, वो भी उस doctor से जो वहां रिसर्च कर रहा है। यहां बैठा doctor, यहां पे बैठा doctor आपको ये नहीं बता देगा कि हां वहां क्या है, वहां पे क्या हो रहा है, डब्ल्यू एच ओ क्या कर रही है। कई लोग डब्ल्यू एच ओ को ही चोर बना देंगे।
तो आप बीमार हो गए तो किसके पास जाओगे? साधु बाबाओं के पास या वो नुस्खे देने वाले टिकटॉकर के पास? किसके पास जाओगे भाई? सोच के सोचो कि भाई भरोसा किस पे करते हो, पहले ये सोच लो, फिर आगे दूसरी वीडियो देखना, आगे चल के जिस भी Healthcare पे वीडियो देखना है, भरोसा किस पे करोगे? न्यूज पे? उस एस्पेक्ट से दिमाग लगा के सोचना और फिर सोचना क्या करना है जिंदगी में आगे। जहां तक कोरोना की बात है, मैंने कोरोना पे वीडियो बना रखा है, अगर देखना है तो वो वीडियो जाके देखो। मेरे चैनल पे हर Medical चीज को समझाया जाएगा और खुद की नॉलेज नहीं बांटता हूं मैं, मैं वो नॉलेज दूंगा जो Medical साइंस में बनाई गई है। मैं सिर्फ उसको लेके इजी लैंग्वेज में आपको समझाता हूं। पहले लिखित में आता है मेरे चैनल के सामने। I don't create knowledge like others and don't misinterpret also, please. So please अपने दिमाग को लगाइए और उल्टे सीधे लोगों की बातें सुनना बंद कर दीजिए।